चलिए आज बनाते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और झटपट बनने वाला Soya pulao. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे सोयाबीन यानी सोया चंक्स को उबाल कर ले लिया है। अब हम इसे एक कटोरी में डाल देंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी चम्मच के करीब दही, वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च powder, one by half table spoon के करीब हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम क्या करेंगे, एक बाउल में डाल लेंगे चावल जो कि मैंने एक कप के करीब डाला है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे और इसके पानी को हम अलग कर देंगे और फिर से हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम कढ़ाई में डालेंगे दो बड़ी चम्मच के करीब तेल और एक बड़ी चम्मच के करीब घी। घी डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपका मन हो तभी डालना, वरना कोई बात नहीं, आप तेल में भी इसे बना सकते हो। और जब तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हमारे पास जो भी खड़े गरम मसाले होंगे वो सभी डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें वन बाई हाफ कप के करीब बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन हरी मिर्च डाल देंगे और अब हम इसमें डालेंगे वन बाई हाफ कप के करीब बारीक कटा हुआ टमाटर, वन बाई हाफ कप के करीब कटा हुआ गाजर, वन बाई हाफ कप के करीब मैंने यहाँ पे आलू के छिलके को हटाकर कट करके डाला है। अब हम इसमें वन बाई हाफ कप के करीब मटर डाल देंगे हरा वाला, और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए थोड़ी देर तक सौटे कर लेंगे दो से तीन मिनट तक। और इसके बाद अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर, भुना जीरा पाउडर और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और इसके बाद हमने जो सोयाबीन को रखा था ना मैरिनेट होने के लिए वो डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम चावल के पानी को हटा देंगे और चावल डाल देंगे और इसके बाद हम इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी, जो कि मैंने दो कप के करीब डाला है। हमें यहाँ पे ज़्यादा पानी का यूज नहीं करना है वरना ये चावल गीला भी हो सकता है। और पानी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच के करीब घी और बिरयानी मसाला डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और एकदम लो फ्लेम पे हम इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए अच्छी तरीके से ढककर पका लेंगे। 20 मिनट बाद बस अब ये तैयार है, तो आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलो बाय।